Hi guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में आपका बहुत ही ज़्यादा स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे iOS 16.2 के नए अपडेट के बारे में। गाइस एप्पल ने एक नया अपडेट लॉन्च कर दिया है अपने आईफोन्स को, जो कि iOS 16 के ऊपर अपडेट हो सकते हैं। उन सभी आईफोन्स को ये अपडेट देखने को मिला है। सभी सभी आईफोन्स के लिए, हर एक iPhone के लिए इसका अपडेट साइज़ जो है अलग रहेगा और डिपेंड करता है कि आप किस अपडेट से इसको इंस्टॉल कर रहे हो। यह है मेरे पास iPhone 13 Pro और इस मॉडल में हमें बहुत सारे फीचर्स, ज़रूरी नहीं इस मॉडल में हमें जो है सारे के सारे आईफोन्स में बहुत सारे tons of great new features add on किए गए हैं 16.2 में। आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना है और अपने इस वीडियो के साथ एक तरह से चिपक जाओ और वीडियो को लास्ट तक देखना, कोई भी स्टेप या पार्ट मिस नहीं करना है क्योंकि बहुत सारे फीचर्स एप्पल ने ऐड ऑन किए हैं। सबसे पहले साइज़ की बात करें, अलग-अलग फ़ोन्स के लिए अलग-अलग साइज़ रहेगा, वो डिपेंड करता है किस अपडेट से आप इंस्टॉल कर रहे हो। मैं कर रहा था इसको iOS 16.1.2 से इंस्टॉल और इस अपडेट में हमें फिफ्टीन, फाइव जी का अपडेट भी देखने को मिलेगा, जो कि आईफोन्स में फाइव जी को इनेबल किया गया है। सबसे पहले आपको जब आप इंस्टॉल करोगे तो आपका जो iPhone है आपको इस, इस तरीके की स्क्रीन के ऊपर ले जाएगा। आपको जो है फ़ोन को अनलॉक करना है और फिर आपको जो है iPhone जो है आपको शो करेगा सॉफ्टवेयर अपडेट कंप्लीट। सो मैंने जो है जस्ट आधा घंटा हो गया है इसको अपडेट किए, जस्ट ऐसे का ऐसा ही रखा है क्योंकि मैं आपको कंप्लीट टोटली दिखाना चाहता हूँ कि किस तरह की यूआई आपको देखने को मिलेगी जब आप अपडेट को इंस्टॉल करोगे। सो अभी जो है मैंने कंटिन्यू के ऊपर क्लिक किया है और आप देख सकते हो मुझे फिफ्टी जी बी, जो आई क्लाउड स्टोरेज उसको बाय करने की ऑप्शन दे रहा है। मैं इसको नॉट नाउ कर देता हूँ क्योंकि मैं नहीं खरीदना चाहता आई क्लाउड प्लस। iPhone एनालिटिक्स को शेयर करना है या नहीं, तो चलो swipe up करो और अपनी फील लो। सबसे पहले बात करते हैं कुछ नए फीचर्स के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं कुछ चीज़ों के बारे में। जैसे कि आप जानते हो कि गाइस यहाँ पर हमारे iPhone में जो बेसिकली जो स्टोरेज रहती है सबसे पहले उसको हम ध्यान में रखते हुए बात करते हैं कि एप्पल जो है इसका जो साइज़ था स्टोरेज अपडेट का वो मुझे देखने को मिला था one dot one seven G B और इसमें जो है मुझे यहाँ पर ये सारा का सारा हाईलाइटेड थिंग मेंशन्ड है। जो अपडेट का जो साइज़ है one dot one seven G B है थर्टीन प्रो में, ये मेरे पास iPhone 13 प्रो है। और आने वाली वीडियोस में मैं आपको iPhone XR और iPhone X, iPhone 7 Plus के लिए भी अपडेट है, 7 के लिए भी जो अपडेट्स आए हैं, सारे के सारे मॉडल्स जो भी आप यूज़र हैं जिस जिस iPhone के, just let me know the comment section किस किस फ़ोन के बारे में मैं रिव्यू करूं, क्योंकि मेरे पास ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सारे के फ़ोन अवेलेबल ही हैं। सो मैं जस्ट आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता दो किस किस फ़ोन का रिव्यू आपको चाहिए। बाय द वे मैं चार पाँच फ़ोन के ऑन करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैंने जो है 9:40 के ऊपर डाउनलोड एंड इंस्टॉल को सेट किया था। 16.1.2 से मैंने इसे इंस्टॉल करना शुरू किया है। आई मीन टू से कि मैं पहले 16.1.2 पे था। iPhone 13 Pro available space थी मेरी जो सिक्सटी जी बी थी और अब चेक करेंगे कि अपडेट करने के बाद कितनी हो गई है। iPhone स्टोरेज जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर मेरा जो आ, जो जो मॉडम फर्मवेयर था वो भी चेक करेंगे पहले क्या था टू डॉट वन टू डॉट ओ टू और अब चेक करेंगे कि कितना इसका मॉडम फर्मवेयर है। सो बेसिकली आप देख सकते हो पहले जो स्पेस थी वो sixty five dot five G B जो ऑक्यूपाइड थी और जो मेरा सिस्टम डेटा था वो ट्वेंटी नाइन जी बी के आसपास था, twenty eight dot two G B. So अब चेक करते हैं सबसे पहले सेटिंग्स में चलकर, जैसे कि गाइज आप देख सकते हो जस्ट बैक करते हैं, सेटिंग्स में चलते हैं और यहाँ पर जनरल में अबाउट सेक्शन में 16.2 के ऊपर मेरा iPhone अपडेट हो चुका है। पहले हमें जो है इसके ऊपर क्लिक करने में सिर्फ बिल्ड नंबर दिखता था iOS 16.2 और बिल्ड नंबर ये। अब हमें ये सारी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रही है जो हमें अपडेट जब जहाँ से हम डाउनलोड करते हैं वहाँ पर भी हमें ये ऑप्शन देखने को मिलते थे और यहाँ पर भी हमें सेम चीज़ देखने को मिल रही है। सो बढ़िया चीज़ है कि हम अब डाउनलोड करने के बाद भी देख सकते हैं क्या चीज़ें नहीं आई हैं। बाय the way इस वीडियो में मैं आपको यही चीज़ बताने के लिए बैठा हूँ कि क्या चीज़ें इस iPhone में नहीं आई हैं और आपको बड़े ध्यान से देखनी है, कुछ चीज़ों को नोटिस करना है। सबसे पहले आप देख सकते हो अवेलेबल जो स्पेस थी वो सिक्सटी जी बी थी और ह्यूज अमाउंट ऑफ स्टोरेज मुझे इसमें फ्री अप स्पेस देखने को मिली है। ट्वेंटी जी बी के आसपास मेरी जो स्टोरेज है वो फ्री हुई है। सो, अगर आप एक हैवी यूज़र हो, आपने iPhone के ऊपर पूरा लोड डाल रखा है तो आपको जो है बहुत सारी स्पेस जो है फ्री देखने को मिलेगी। मतलब आप जब इसको इंस्टॉल करोगे इस अपडेट को बाद, अपडेट करने के बाद आपका iPhone चैन की सांस लेगा। सो बेसिकली आप देख सकते हो साठ जी बी पहले अवेलेबल थी, अब अस्सी जी बी हो गई है, seventy nine dot three seven G B. और जो इसका मॉडम फर्मवेयर है वो पहले two dot two one dot O nine था और अब ओ ओ हो गया है। सो मॉडम फर्मवेयर चेंज हुआ है, सो इसका मतलब है हमें नेटवर्क्स में इम्प्रूवमेंट्स या फिर डिस्ट्रक्शन देखने को मिलेगी। अगर तो सही किया है तो इम्प्रूवमेंट्स ही हैं, अगर तो प्रॉब्लम आ रही है सो ये इम्प्रूवमेंट्स नहीं हैं। सो बेसिकली अब swipe up करते हैं और अब आप देख सकते हो यहाँ पर iPhone स्टोरेज में जो मेरा सिस्टम डेटा है साठ जी बी से कम होकर सिक्सटी फाइव जी बी से कम होकर फोर्टी एट डॉट फाइव हो गया है। यहाँ पर स्टोरेज बग नहीं है क्योंकि जस्ट पाँच से दस सेकंड्स में iPhone ने स्टोरेज कैलकुलेट कर लेनी है। बाकी अभी अभी स्टार्ट किया है सो इसके पास और भी टास्क हैं परफॉर्म करने के लिए। सिस्टम डेटा चेक करते हैं क्योंकि उसमें ही मुझे सबसे ज़्यादा स्टोरेज फ्री देखने को मिलती है। छब्बीस अट्ठाईस जी बी से मेरा कम होकर बारह जी बी तक पहुँच गया है। सो आपको भी अगर स्टोरेज फ्री करवानी है तो जल्दी से इसको इंस्टॉल कर लो। बाकी बाय the way अगर आपको वेट करनी है तो आप वेट कर सकते हो क्योंकि बैटरी में कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है या फिर कुछ नई चीज़ें जो आई हैं वो इशू क्रिएट कर सकती हैं। सो बाय the way अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हो तो आपको वेट कर लेनी है क्योंकि 16.1.2 में भी आपका वैसे ही चल रहा था, 16.2 में भी कुछ नए फीचर्स के कारण आपको प्रॉब्लम क्रिएट आएगी। सो आप वेट कर सकते हो। बैटरी में सबसे पहले चेक करते हैं, मेरी पहले जो हेल्थ थी वो 89% थी 13 प्रो की और अभी भी 89% ही है। सो बेसिकली अगर आपकी हेल्थ कम होनी होनी है तो इसने होकर ही रहना है वो अपडेट करने के बाद में भी और अपडेट होने के ना बावजूद भी। सो, अगर नहीं कम होनी तो नहीं होनी।
सो, जैसे कि आप देख सकते हो, अब बात करते हैं कुछ नए फीचर्स की। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं एप्पल के 5G ऑप्शन की। यहाँ पर गाइज आपको मोबाइल डेटा वाले सेक्शन में चलते हैं और यहाँ पर आपको नेटवर्क सिलेक्शन में जाकर 5G का ऑप्शन देखने को मिलेगा। बाय द वे यहाँ पर 5G अभी मेरे रीजन में अवेलेबल नहीं है, दैट्स वाई यहाँ पर मुझे जो है ये ऑप्शन देखने को नहीं मिला। अगर आप 5G रीजन में हो और आपने 5G सपोर्टेड सिम कार्ड्स या फिर नेटवर्क्स इंस्टॉल कर रखे हैं तो आपको जो है 5G ऑन, 5G LTE या फिर 5G या 4G मोड के ऊपर ऑप्शन रहेगा। अगर आप 5G, अगर आपके पास ऑप्शन आ रही है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा 5G ऑटो पर रखो, 4G और 5G पर ऑटोमेटिकली शिफ्ट होता रहेगा। बाय द वे आपको डेटा यूजेज के हिसाब से भी एक नई ऑप्शन देखने को मिलेगी। मेरे पास अभी जियो है और मैं मेरे रीजन में 5G नहीं है, दैट्स वाई मैं अभी मेरे पास 5G ऑप्शन ही नहीं मिला है। अगर मैं एयरटेल सिम इंस्टॉल करूंगा या फिर जियो का भी 5G आ गया है और मैं पर्टिकुलर सिलेक्टेड रीजन में जाऊंगा जहां जियो सपोर्टेड है 5G में, तो मेरा 5G वर्क करेगा। सो, यहाँ पर अगर मैं एयरटेल की सिम डालता हूँ और एयरटेल 5G सपोर्टेड रीजन में जाता हूँ तो मेरे जो 5G ऑप्शन आ जाएगा। अब बात करते हैं नए फीचर्स की। एप्पल के म्यूज़िक एप्लीकेशन में हमें जो है जो सिंग का ऑप्शन है <clears throat> गाना बोलने का, वो हमें नया देखने को मिलता है। लिसन नाउ के ऊपर चलते हैं और कोई भी अगर आप सॉन्ग प्ले करते हो सो यहाँ पर जस्ट होल्ड ऑन, जैसे कि आप कोई भी गाना सर्च करके आप अपने iPhone में चलाते हो सो आपको जो है सिंग ऑप्शन देखने को मिलेगा जो कि आप अपने iPhone में प्ले कर सकते हो। इससे क्या होगा कि आपको लिरिक्स तो सुनने को मिलेंगे, आपको लिरिक्स दिखेंगे, जो भी लिखा आ रहा होगा गाने का जो भी लिरिक्स होंगे उसके साथ में एक आपको माइक का ऑप्शन बनाएगा और वो जो माइक का ऑप्शन है वो आपकी जो जो बोल रहा होगा, जैसे कि कोई सिंगर गाना बोल रहा है, वो वोकल्स को आवाज़ कम ज़्यादा कर सकता है और आप जो है अपने वोकल्स बोल सकते हो। वो भी सिंगर, आप भी सिंगर, दोनों ही गाने वगैरह सिंगर बन सकते हो अपने इस iPhone के म्यूज़िक एप्लीकेशन के जो फीचर में। सो नेक्स्ट जो चीज़ आई है वो है हमारी जो है न्यू विजेट्स के में जो नए फीचर्स आए हैं। जैसे कि आप देख सकते हो हमें जो है काफ़ी सारे नए विजेट्स देखने को मिलेंगे। तो अगर आपको नए विजेट्स लेने हैं सबसे पहले आपको कस्टमाइज़ के ऊपर क्लिक करना है और लॉक स्क्रीन में चलते हैं। ऐड विजेट्स के ऊपर आपको दो नए विजेट्स देखने को मिलेंगे। सबसे पहले आपका जो विजेट है वो है स्लीप का विजेट। आपको स्लीप का एक एप्लीकेशन में विजेट देखने को मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हो स्लीप डेटा। अगर आप अपनी नींद को लेकर काफ़ी कॉन्शियस हैं आप अपना विजेट ऐड कर सकते हो कि कितना टाइम आप सोए, कितना टाइम आपकी नींद ख़राब हुई या फिर नहीं ख़राब हुई। सेकंड जो विजेट है वो हमारा आता है हेल्थ एप्लीकेशन में। यहाँ पर आपको हेल्थ एप्लीकेशन में जाकर आप अपनी मेडिकेशन, अगर आप प्रॉपर रोज़ की आपकी दवाई लगी हुई है तो आप मेडिकेशन ऐड कर सकते हो, जो कि मैं भी आपको रिकमेंड करूँगा कि इसको ऐड ऑन करना चाहिए। अपनी यहाँ पर एप्लीकेशन में जाकर अपनी हेल्थ के बारे में टोटल इसको इन्फॉर्मेशन दे दो, जिसके कारण आपका जो iPhone है वो आपको रोज़ के रोज़ आपको जब भी आपकी मेडिसिन खानी है वो आपको रिमाइंडर देगा।
सो, आपको भूलेगा नहीं कि दवाई कब खानी है। नेक्स्ट जो फीचर है वो है हमारा फेस टाइम में। जैसे कि गाइज़ आपको फेस टाइम जो हम कर सकते हैं लाइव एक्टिविटीज़, जैसे कि हम अपनी स्क्रीन लाइव स्क्रीन शेयर कर सकते हैं फेस टाइम। उसमें पहले हम अपने वीडियोस देख सकते थे लाइव स्क्रीन शेयरिंग में, फेस टाइम में, वीडियो कॉल में, और अब हम गेम सेंटर में गेम्स भी खेल सकते हैं। ये इसका आपको नया विजिट भी देखने को मिल जाएगा गेम सेंटर का। और हमें जो है एक नया और ऑप्शन देखने को मिला है advanced protection, advance data protection in iCloud. So अभी जो है ये इंडियन रीजन के लिए अवेलेबल नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हो एडवांस डेटा प्रोटेक्शन यहाँ पर ये मेरे रीजन में नहीं है। जब भी आएगा सो आपको ये सारी की चीज़ों में, बैकअप में, मैसेज में, आईक्लाउड ड्राइव में, नोट्स में, फ़ोटोज़ में ये जो है ऑप्शन देखने को मिलेगी एडवांस्ड प्रोटेक्शन की, जो कि एप्पल ने बहुत बड़ा नाम बताया है अपना। सो नेक्स्ट जो फीचर है वो है हमारा live activities in Apple TV. जैसे कि लाइव एक्टिविटीज़ हम आ, कोई एप्लीकेशन ऊबर ऐप जो कि कहाँ पर हमारी टैक्सी या फिर कार जो आ गई है, गाड़ी आ गई है, उसका लाइव स्टेटस हमें जो है लॉक स्क्रीन में ही देखने को मिलेगा। उसी तरीके से एप्पल टीवी अगर हम यूज़ करते हैं, उसमें कोई लाइव मैच देख रहे हैं, सो लाइव मैच की जो स्कोर्स हैं वो हमें लाइव एक्टिविटीज़ लॉक स्क्रीन में ही देखने को मिलेंगी, जो कि एप्पल टीवी लाइव एक्टिविटीज़ को यूज़ कर पा रहा है। अगर आपको इस ऑप्शन को ऑफ है तो आपको एप्पल टीवी में जाकर लाइव एक्टिविटीज़ का जो ऑप्शन है उसको आप ऑन कर सकते हो। आप देख सकते हो लाइव एक्टिविटीज़ मेरा ऑन है, आपके भी ऑन ही रहेगा बाय द डिफ़ॉल्ट. अब जो है नई जो एप्लीकेशन जो कि हाईलाइटेड थिंग है जो अपडेट में बताई है वो है फ्री फॉर्म ऐप। एप्पल ने एक नई ऐप ऑलरेडी आपके फ़ोन में जब आप डाउनलोड करोगे अपडेट को तो आपके फ़ोन में आ जाएगी। वीडियो थोड़ी सी लंबी बन रही है, बाय द वे मैंने आपको पूरी की पूरी डिटेल में बताना है, दैट्स वाई वीडियो लंबी बन रही है। फ्री फॉर्म ऐप जो है अगर आपके पास मैकबुक या फिर आईपैड है और आपकी एप्पल आईडी आपका दोनों ही सेम अकाउंट है, तो आपके दोनों ही फ़ोन्स में फ्री फॉर्म ऐप आपको लैब करके यूज़र के साथ आप जो है ऐड बोर्ड करके, जैसे कि आप देख सकते हो ऐड बोर्ड के ऊपर आप कोई भी बोर्ड सेलेक्ट करके जो भी आप अपने फ़ोन में करोगे वो आप, आपके आईपैड या फिर दूसरे यूज़र के आईपैड में जिसके साथ भी आपने कोलैब किया है, हर एक सिंगल चीज़ बनी आ जाएगी जो आप अपने फ़ोन में कर रहे हो। सो फ्री फॉर्म ऐप जो है एक नया हमें एक तरह से कनेक्ट करने का, प्रोडक्टिविटी काम करने का नया एप्पल ने सोर्स दिया है, जो कि हम अपने iPhone में, आईपैड में, मैकबुक में लाइवली इकट्ठे एक टाइम पर कर सकते हैं। आई मैसेजिंग में प्रॉब्लम्स को फिक्स किया गया है। आई मैसेजिंग में हम जो है कुछ चीज़ों को सर्च कर सकते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने इस बंदे को अपने बंदे किसी को भी आई मीन से कि किसी फ़ोटो को सेंड किया है, किसी कुत्ते की फ़ोटो सेंड किया है, किसी बिल्ली की फ़ोटो सेंड किया है। सो हम जो है डायरेक्टली बाहर जाकर डायरेक्टली हम डॉग वगैरह सर्च करेंगे। तो हमने जिस भी फ़ोटो में जिस भी कॉन्टैक्ट को डॉग की फ़ोटो वगैरह सेंड की है या फिर किसी बुक की फ़ोटो सेंड की है, तो वो जो बुक है वो यहाँ पर हाईलाइट होकर आ जाएगी, वो फ़ोटो आ जाएगी। सो बेसिकली आई मैसेजिंग को इम्प्रूव किया गया है। सो, आगे जो फीचर्स हैं मैं काफ़ी तेज़ी से बताने वाला हूँ, मैं उसे इतना डिटेल में नहीं जाऊँगा। सो नेक्स्ट जो फीचर है वो है वेदर एप्लीकेशन में। अभी ये जो फीचर है वो इंडियन रीजन में अवेलेबल नहीं आया है। वेदर ऐप में पर्टिकुलर रीजन की, जैसे मान लो कि मैं यहाँ पर शिमला की, जो कि मैंने एक आ, उसका वेदर ऐड ऑन कर रखा है, शिमला की न्यूज़ को भी बताएगा। सो अभी ये फीचर अवेलेबल नहीं है इंडिया में, जल्द ही एप्पल जो है करेगा नोट डाउन। नोट्स एप्लीकेशन में फिक्स किया गया है, नोट्स जो हैं आई क्लाउड से सिंक नहीं होते थे और दूसरे फ़ोन में नहीं होते थे अवेलेबल, सो उस चीज़ को फिक्स किया गया है। और नोट्स में भी उसी सेम चीज़ को ऐड ऑन किया गया है, जो भी मैं अपने फ़ोन में कर रहा हूँ वो दूसरे फ़ोन में जो भी मेरे आईपैड या मैकबुक पे ऊपर आ जाएगा, उस चीज़ को ऐड ऑन किया गया है। एयर ड्रॉप का जो फीचर है उसमें टेन मिनट्स को ऑन किया गया है, आप देख सकते हो एयर ड्रॉप्स फॉर टेन मिनट्स। ये पहले चाइनीज़ रीजन में था, अब जो है हर एक रीजन में अवेलेबल हो गया है। हर सेक्शन में, हर रीजन में, हर iPhone में आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। और लास्ट में जो कार क्रैश डिटेक्शन है उसको फिक्स किया गया है। यूएस में बहुत लोगों की कंप्लेंट थी कि रोलर कोस्टर राइड में जब जो झूले पर iPhone जो है car correction car crash detection detect करता था और नाइन वन वन पे कॉल लगा देता था, उस चीज़ को फिक्स किया गया है। सो, ये हैं सारे फीचर्स जो कि आपके iPhone में ऐड किए गए हैं। आई होप आपको ये जो अपडेट है बहुत बड़ा, आ, इसमें बहुत सारे नए फीचर्स देखने को मिले होंगे, लेकिन कुछ ही काम के हैं जो कि हमारे हेल्पफुल रहेंगे। बाय द वे आपको वीडियो कैसी लगी just let me in the comment section. Thanks for watching. ये सारे फीचर्स कैसे काम कर रहे हैं आगे कुछ दिनों में वीडियोस लेकर आऊँगा। So I hope guys video आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। Thanks for watching. Thank you so much.